हेलो एवरीवन, biosensor वाले टॉपिक जो लास्ट टाइम हम लोग डिस्कस कर रहे थे उसमें एक immuno-sensor वाला टॉपिक रह गया है। immuno-sensor के बारे में भी एग्जाम में पूछा जाता है, जो ये आपकी बायोसेंसर्स के ही टाइप हैं, तो इसको आप उसी में इंक्लूड करेंगे उसके टाइप्स में, ठीक है। और अगर ये अलग से आता है दो नंबर में तो आप इसको लिख भी सकते हैं शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। immuno-sensor क्या होते हैं? देखिए, immuno-sensors और कुछ नहीं है, ये biosensor का ही एक टाइप है, ठीक है। biosensor जिसमें हमारी इम्यूनोकेमिकल या इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस होती हैं। अगर biosensor हमारा इम्यूनोकेमिकल और इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन पे बेस्ड है तो immuno-sensor कहलाएगा वो। और immuno-sensors में जो बायो रिकॉग्निशन एलिमेंट होगा, जो कि मेन एलिमेंट होता है biosensor का, फर्स्ट एलिमेंट होता है बायो रिकॉग्निशन एलिमेंट, वो क्या होगा? एंटीजन हो सकता है या फिर एंटीबॉडी। अगर एंटीजन हमारा बायो रिकॉग्निशन एलिमेंट है तो मतलब हमें एंटीबॉडी का डिटेक्शन करना है, और अगर एंटीबॉडी हमारा बायो रिकॉग्निशन एलिमेंट है तो हम एंटीजन का डिटेक्शन कर सकते हैं, पैथोजन का डिटेक्शन कर सकते हैं, या पूरी होल सेल का डिटेक्शन कर सकते हैं, कैंसरस एलिमेंट का डिटेक्शन कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों का जिसके अगेंस्ट में एंटीबॉडी हम रेज कर सकें या अटैच कर सकें या इमोबिलाइज कर सकें सरफेस पर, ठीक है। तो जो immuno-sensor होते हैं वो हाईली सेंसिटिव और स्पेसिफिक डिटेक्शन करते हैं biomolecules का। इनकी एक्यूरेसी हाई होती है, इन पे ज़्यादा डिपेंड, डिपेंड किया जा सकता है जो भी हमारे रिजल्ट है उनकी एक्यूरेसी के लिए। तो ये ज़्यादातर कहाँ यूज़ होते हैं? क्लिनिकल लेबोरेटरीज़ में यूज़ होते हैं for the detection of pathogens, antibodies in blood samples, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इनके साथ अटैच होती हैं। सेंसिटिव और स्पेसिफिक डिटेक्शन है। उसके बाद देखिए इसका यूज़ देखिए। यूज़ जैसे कि मैंने बताया भी है आपको कि कैंसरस मॉलिक्यूल की डिटेक्शन में यूज़ होते हैं, प्रोटीन को हम डिटेक्ट कर सकते हैं। प्रोटीन का मतलब एंटीजन से है यहाँ पर कि एंटीजेनिक प्रोटीन को हम डिटेक्ट करेंगे। इसके अलावा पैथोजेनिक सेल को हम डिटेक्ट कर सकते हैं, किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सरफेस पे कुछ रिसेप्टर्स हैं उनके अगेंस्ट में हम antibodies को हम जनरेट करा करके उसको इमोबिलाइज करके उनको आ, मतलब चेक कर सकते हैं या डिटेक्ट कर सकते हैं कि सैंपल में प्रेजेंट है कि नहीं। इसके अलावा antibodies के डिटेक्शन में भी यूज़ हो सकते हैं, जिनको हम ब्लड इम्यूनोग्लोब्यूलिन्स भी कहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें सीरम सैंपल चाहिए होगा। अब देखिए जो immuno-sensors अलग अलग नाम से आते हैं, जो कि उनका नाम अलग अलग इसलिए होता है क्योंकि उनके ट्रांसड्यूसर्स अलग अलग होते हैं। जैसे ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर अगर यूज़ होते हैं तो हम उनको ऑप्टिकल immuno-sensors कहेंगे। पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर यूज़ होगा तो उसको हम पीजो इलेक्ट्रिक immuno-sensor कहेंगे। मतलब ट्रांसड्यूसर कुछ भी यूज़ हो सक, हो सकता है, बस इसमें हमारा बायोलॉजिकल रिकॉग्निशन एलिमेंट क्या होगा, एंटीजन या एंटीबॉडी होगा। बाकी सब चीज़ें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं।
अब immuno-sensor में क्या है कि जो बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला immuno-sensor है वो इलेक्ट्रोकेमिकल immuno-sensor है। इलेक्ट्रोकेमिकल immuno-sensor के दो टाइप हम पहले पढ़ चुके हैं कि एक तो पोटेंशियोमेट्रिक होता है, एक एम्पियरोमेट्रिक होता है। तो इन दोनों का ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। फिर वही बात आ जाती है क्योंकि इनकी एक्यूरेसी ज़्यादा होती है इन कंपेयर इन कंपैरिजन टू ये जो अलग अलग हमारे ऑप्टिकल पीजो इलेक्ट्रिक या कैलोरीमेट्रिक बायोसेंसर्स, ठीक है। तो इनकी ज़्यादा मतलब एक्यूरेसी होती है, ये जल्दी रिजल्ट भी दे देते हैं, इनको डिटेक्ट करना आसान होता है, तो ये वाइडली एक्सेप्टेड है क्लिनिकल लेबोरेटरीज़ में, ठीक है। तो ये ट्रांसड्यूसर्स के बेसिस पे अलग अलग नाम। इसके अलावा देखिए कि जो ये immuno-sensors हैं वो लेबल्ड भी हो सकते हैं, नॉन लेबल्ड भी हो सकते हैं, जिनके बेसिस पे हम इनको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट immuno-sensors का भी नाम दे सकते हैं। अगर लेबल्ड है एंजाइम से, जैसे लेबल्ड तो किसी भी चीज़ से हो सकते हैं, फ्लोरोसेंट टैग से लेबल्ड हो सकते हैं, एंजाइम से लेबल हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर किसी एंजाइम से लेबल्ड है तो उनको हम एंजाइम लिंक्ड immuno-sensor या सिंपल एंजाइम immuno-sensor भी कहेंगे। और एंजाइम कौन कौन से होते हैं, परऑक्सीडेज, लूसीफेरेज, कुछ भी हो सकते हैं। और भी कोई अगर हम एंजाइम इसमें डालना चाहें एज अ टैग तो हम डाल सकते हैं, ठीक है। तो लेबल्ड अगर है तो हम एंजाइम से लेबल्ड है तो एंजाइम immuno-sensor कहेंगे। एंजाइम करते क्या है, हम वैसे तो इसको डिटेक्ट कर लेंगे बिना एंजाइम की भी प्रेजेंस के, लेकिन अगर हम एंजाइम ऐड कर देते हैं तो फिर से उनकी स्पेसिफिसिटी और सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, मतलब कम अमाउंट ऑफ सैंपल रहेगा तो भी बहुत ही एक्यूरेट डिटेक्शन होगा। इस वजह से हम इसको यूज़ कर लेते हैं, मतलब लेबल्ड फॉर्म को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपके immuno-sensor के बारे में हो गया। इसके बाद हम ये immuno-sensors की ख़त्म होते ही हम कुछ इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी के कुछ वीडियोस लेकर के आएंगे जो आप लोगों के एग्ज़ाम में काम आएंगे आपको। तो वीडियोस लगातार चलते रहेंगे, हर हर रोज़ एक वीडियो अपलोड हो जाएगा, तो आप लोग पढ़ाई करते रहिए और वीडियो देखते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो all the best, thank you.